तो इस क्वेश्चन में हमें tan थीटा की वैल्यू निकालनी है और tan थीटा की वैल्यू निकालने के लिए हमें ये दो चीज़ें दी हुई हैं। पहली चीज़ ये कि थीटा की एक रेंज है minus three pi by two से माइनस पाई, यानी कि जिस थीटा की हम बात कर रहे हैं वो minus three pi by two से माइनस पाई के बीच में कहीं पर होगा। और दूसरी चीज़ ये कि sin थीटा की वैल्यू है वन बाई टू। अब इन दोनों चीज़ों को यूज़ करके हमें पता लगाना है कि tan थीटा की वैल्यू कितनी होगी। तो मैं चाहता हूँ एक बार तुम वीडियो पॉज करके इस क्वेश्चन को एक बार खुद से ट्राई करने की कोशिश करो। और अगर तुम्हें लग रहा है कि इस क्वेश्चन को शुरू कैसे किया जाए तो यहाँ पर मैं तुम्हें एक छोटा सा हिंट देना चाहूँगा कि tan थीटा की वैल्यू होती है sine theta upon cos theta, और यहाँ पर हमें sin थीटा पहले से दिया हुआ है, तो यानी कि सिर्फ हमें एक cos थीटा की वैल्यू निकालनी है, उससे हम tan थीटा निकाल पाएंगे। तो अब तुम्हें tan थीटा निकालने की जगह cos थीटा निकालने के बारे में सोचना है। यहाँ पर मैं लिखता हूँ, अब तुम्हें cos थीटा निकालने के बारे में सोचना है। अब जब भी हमें sin थीटा या cos थीटा में से कोई एक वैल्यू दी होती है और दूसरी निकालनी होती है तो यहाँ पर हम Pythagorean identity यूज़ कर सकते हैं। जो हमारी Pythagorean identity है वो कहती है कि किसी भी एंगल थीटा के लिए उसका साइन अगर हम लें तो sin स्क्वायर थीटा प्लस अगर हम उसका cos लें यानी cos स्क्वायर थीटा, इन दोनों को अगर हम ऐड करेंगे तो एक कांस्टेंट वैल्यू आती है जिसकी वैल्यू है वन। यानी कि किसी भी एंगल थीटा के लिए sine square theta plus cos square theta one होता है। अब अगर इस इक्वेशन को हम यूज़ करें तो sin थीटा की वैल्यू इसमें डाली जा सकती है, उससे हम cos थीटा निकाल सकते हैं। तो चलो कोशिश करते हैं। अगर मैं sin थीटा की वैल्यू वन बाई टू इसमें डालूँ तो ये हो जाएगा वन बाई टू का स्क्वायर प्लस cos थीटा है मेरा cos स्क्वायर थीटा, और इन दोनों को जोड़ेंगे तो यहाँ पर हमारी वैल्यू आती है वन। अब वन बाई टू का स्क्वायर होता है मेरा वन बाई फोर, तो यहाँ मैं लिख सकता हूँ one by four plus cos square theta, cos square theta, इसकी वैल्यू है वन। अब अगर इसमें मुझे cos स्क्वायर थीटा निकालना है तो मुझे इस वन बाई फोर को हटाना होगा। उसके लिए मुझे दोनों side one by four subtract करना पड़ेगा। तो अगर मैं दोनों side one by four subtract करूँ तो ये चीज़ हो जाएगी, यहाँ पर बचेगा मेरे पास सिर्फ cos स्क्वायर थीटा, और यहाँ हो जाएगा one minus one by four. अगर मैं इसको लिखूँ, यह है one minus one by four, जिसको सिंप्लीफाई अगर मैं करूँ तो ये हो जाएगा थ्री बाई फोर, ये हो जाएगा मेरा थ्री बाई फोर, यानी कि cos स्क्वायर थीटा की वैल्यू थ्री बाई फोर के बराबर है। अब इसका मतलब ये हुआ कि cos थीटा मेरी एक ऐसी वैल्यू है जिसका मैं स्क्वायर करूं तो मुझे थ्री बाई फोर मिलता है। तो यानी कि cos थीटा की वैल्यू, cos थीटा की वैल्यू या तो, या मैं लिख सकता हूँ cos थीटा की वैल्यू या तो square root of three by four के बराबर होगी, या फिर cos थीटा की value square root of three by four के नेगेटिव के बराबर होगी। इन दोनों में से मैं किसी भी नंबर को उठाऊं और स्क्वायर कर दूं तो मुझे थ्री बाई फोर ही मिलेगा। हम चेक कर सकते हैं, square root of three by four का अगर मैं स्क्वायर करूं तो मुझे थ्री बाई फोर मिलता है, और यहाँ पर minus square root of three by four का अगर मैं स्क्वायर करूं तो ये माइनस का स्क्वायर हो जाएगा प्लस, क्योंकि दो माइनस मिलके प्लस बनाएंगे, और थ्री बाई फोर जिसका स्क्वायर रूट हमने लिया हुआ है इसका अगर हम स्क्वायर करेंगे तो वापस थ्री बाई फोर मिलेगा। तो यानी कि ये दोनों आंसर सही है।
अब मुझे कैसे पता कि दोनों आंसर सही हैं? क्या पता इन दोनों में से कोई एक आंसर गलत हो? क्या पता ये दोनों ही आंसर गलत हो? अब इस रहस्य को सुलझाने के लिए मुझे एक चीज़ और दी हुई है। मुझे थीटा के बारे में कुछ और भी पता है। मुझे पता है मेरा theta minus three pi by two से माइनस पाई के बीच में होगा। लेकिन इसका cos थीटा की पॉजिटिव या नेगेटिव वैल्यू होने से क्या लेना देना है? तो चलो यूनिट सर्कल बना के देखते हैं। अगर मैं एक यूनिट सर्कल बनाऊं, मैं कोशिश करता हूं कि मैं एक रफ यूनिट सर्कल बनाऊं। ये मेरा हो जाएगा एक्स एक्सिस, ये मेरा हो जाएगा वाई एक्सिस, और अगर मैं यूनिट सर्कल बनाऊं तो ये मेरा एक सर्कल बन गया। इसका रेडियस हमने माना है कि ये वन है, और यूनिट सर्कल में हम एक एंगल बनाने की कोशिश करेंगे जो है थीटा। तो थीटा की इनिशियल रे तो मानी जाती है कि पॉजिटिव एक्स एक्सिस के अलोंग है, ये मेरी इनिशियल रे है, और जो थीटा की टर्मिनल रे है वो देखते हैं कहाँ पर होगी। उसके लिए मुझे गिवन है कि theta minus three pi by two से माइनस पाई के बीच में होगा, लेकिन ये minus three pi by two कहाँ पर होगा? तो अगर हम मेजर करना शुरू करें, minus three pi by two का मतलब होता है minus three times pi by two, और पाई बाय टू होता है मेरा ninety degree. Minus three pi by two का मतलब ये हुआ कि मैं क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, क्योंकि मेरा एंगल नेगेटिव है, तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मैं तीन बार 90 डिग्री करूंगा, एक 90, दूसरा 90 और फिर ये तीसरा 90। तो यानी कि ये एंगल हो गया मेरा minus three pi by two, ये मेरा minus three pi by two है। वैसे ही अगर मैं माइनस पाई देखूं तो ये है माइनस वन एट्टी degrees, यानी कि क्लॉकवाइज डायरेक्शन में दो बार 90, तो एक बार 90 और ये दूसरी बार 90, तो ये जो मेरा एंगल है ये है माइनस पाई। अब ये कह रहा है क्वेश्चन कि मेरा थीटा इन दोनों एंगल्स के बीच में कहीं पर है, यानी कि जो मेरा थीटा होगा उसकी टर्मिनल रे इस लाइन और इस लाइन के बीच में कहीं पर होगी। तो अगर मैं टर्मिनल रे बनाऊं, मान लेते हैं मेरी टर्मिनल रे कुछ इस तरह से होगी। मुझे नहीं पता मेरा थीटा क्या है, लेकिन मुझे इतना पता है कि उसकी टर्मिनल रे इन दोनों लाइंस के बीच में कहीं पर होगी। तो जब हमें ये चीज़ समझ में आ गई है तो हम देख सकते हैं कि यूनिट सर्कल डेफिनेशन के हिसाब से ये जो मेरा पॉइंट होगा इसके कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे, इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे cos थीटा और sin थीटा। इसका जो एक्स कोऑर्डिनेट है वो बताएगा इस एंगल का cos थीटा और वाई कोऑर्डिनेट ये बताएगा इस एंगल का sin थीटा। लेकिन यहाँ पर हम इंटरेस्टेड हैं cos थीटा में। तो इस एंगल के cos थीटा की अगर मैं बात करूं तो वो है इस पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट, और अगर मैं देखूं तो इस पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट मेरा कहीं पर यहाँ पर आ रहा है, ये मेरा एक्स कोऑर्डिनेट आ रहा है। अगर इस एक्स कोऑर्डिनेट को देखें तो ये नेगेटिव एक्स एक्सिस पे है, यानी कि ये जो एक्स कोऑर्डिनेट है ये नेगेटिव है। यहाँ मैं लिख सकता हूँ for theta x coordinate X coordinate is negative मेरा थीटा का एक्स कोऑर्डिनेट नेगेटिव है। और यूनिट सर्कल की डेफिनेशन के हिसाब से एक्स कोऑर्डिनेट का मतलब होता है एक्स कोऑर्डिनेट का मतलब होता है ये तो cos थीटा है। तो यानी कि जिस थीटा को हम ढूंढ रहे हैं, जिस थीटा के बारे में हम बात कर रहे हैं, उसका cos थीटा तो नेगेटिव होगा। और तुम चाहो तो टर्मिनल रे हिला के देख सकते हो। अगर ये टर्मिनल रे थोड़ी सी नीचे होती या फिर थोड़ी सी ऊपर होती तो भी मेरा एक्स कोऑर्डिनेट नेगेटिव ही रहता। क्योंकि ये जो मेरा सेकेंड quadrant है, जहाँ पर मेरा थीटा फंसा हुआ है, इस माइनस पाई और माइनस थ्री पाई बाई के बीच में, इसमें मेरी टर्मिनल रे कहीं पर भी होगी, मेरा एक्स कोऑर्डिनेट यहाँ कहीं होगा और ये नेगेटिव एक्स एक्सिस है। नेगेटिव एक्स एक्सिस पे मेरा एक्स कोऑर्डिनेट हमेशा नेगेटिव होगा, इसका मतलब मेरा cos थीटा हमेशा नेगेटिव होगा। यानी कि cos थीटा की जो हमें दो वैल्यूज़ नज़र आ रही हैं, इसमें से एक गलत है, ये वाली वैल्यू हमारी गलत है और एक सही है, ये वाली वैल्यू हमारी सही है, क्योंकि ये जो cos थीटा है ये हमारा नेगेटिव है, जैसे कि हमने यूनिट सर्कल में देखा। तो अब हमारे पास cos थीटा की सही वैल्यू आ चुकी है, sin थीटा की वैल्यू हमें क्वेश्चन में गिवन थी, तो बस अब हमें tan थीटा निकालना है। पहले मैं इस cos थीटा को थोड़ा सिंपल फॉर्म में लिखूं। ये लिखा हुआ है cos थीटा, ये लिखा हुआ है minus square root of three by four को मैं लिख सकता हूँ square root of three upon two, क्योंकि फोर का प्रिंसिपल स्क्वायर रूट मेरा टू होता है। अब इस cos थीटा को यहाँ पर लेकर आते हैं। ये जो मेरा cos थीटा है इसकी वैल्यू हमें मिल चुकी है, ये है minus square root of three by two. अब tan थीटा की वैल्यू होती है sine theta upon cos theta, तो tan थीटा की वैल्यू अगर मैं लिखूं ये होती है sine theta upon cos theta. अब sin थीटा की अगर मैं वैल्यू डालूं तो ये हो जाएगी वन बाई टू, तो sin थीटा है मेरा वन बाई टू, और cos थीटा की अगर मैं वैल्यू डालूं तो यह minus square root of three by two, यह है minus square root of three by two. अब न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में यहाँ पर फ्रैक्शन में हाफ दिया हुआ है, तो मैं एक काम करता हूँ दोनों को टू से मल्टीप्लाई कर देता हूँ। ऊपर और नीचे अगर मैं टू से मल्टीप्लाई करूँ तो मेरा न्यूमरेटर है ये बन जाएगा हाफ इंटू टू यानी कि वन, और जो मेरा डिनोमिनेटर है ये बन जाएगा minus square root of three by two into two यानी कि minus square root of three. मैंने बस इस टू को इस टू से कैंसिल किया और इस टू को इस टू से कैंसिल किया, और one upon minus square root of three को अगर मैं minus one upon square root of three लिख दूँ तो दिखने में थोड़ा सा बेटर है। तो यहाँ से हमारे पास tan थीटा की वैल्यू आ गई जो हमें निकालनी थी, यह है minus one upon square root of three.